Hello my dear students, तो बच्चों जैसा कि आपने टाइटल में देखा, yes it is shocking for you and as well as for us कि NMC ऑल ओवर इंडिया में हमारी पूरी कंट्री में 112 न्यू MEDICAL COLLEGES open करने जा रहा है बच्चों। हालांकि ऐसा नहीं होता ये सारा प्रोसेस कि उन्होंने अनाउंस किया और एकदम से कॉलेज खुल गए और एकदम से सीट्स बढ़ गई, बट येस अगर अनाउंसमेंट हुआ है NMC की तरफ से तो डेफिनेटली इस चीज़ पर वर्कआउट हो रहा है। डेफिनेटली कॉलेजेस ने इसके लिए पहले अप्लाई किया होगा, NMC ने येस कर दिया है एंड जैसे ही वो अपने स्टैंडर्ड्स पूरे कर लेंगे the seats will be added to your NEET exam. Okay, तो जो भी स्टूडेंट्स neet 2024 की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी एक अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि इसमें ऐसा लिखा है कि ये जो नई सीट्स ऐड होंगी ये 24-25 सेशन से ही ऐड करने की पूरी तैयारी है। अब जो भी कॉलेजेस इस पर अपना, अ, पूरा स्टैंडर्ड्स फुलफिल कर देंगे वहाँ पर ये सीट्स इसी सेशन से ऐड हो जाएंगी। ओके, तो वैसे तो ऑल ओवर कंट्री में हमारे 112 न्यू MEDICAL COLLEGES खुल रहे हैं बच्चों, बट अभी फ़िलहाल मेरे पास जो डिटेल्स हैं वो राजस्थान की डिटेल्स हैं, जो मैं आपको बता देती हूँ कि क्या लिखा है यहाँ पर इस न्यूज़ में। इन 112 कॉलेजेस में अगर हम देखें तो twelve medical, sorry, 11 MEDICAL COLLEGES जो हैं बच्चों वो आपके राजस्थान में ओपन हो रहे हैं एंड इनमें से, इन कॉलेजेस में से प्राइवेट एंड गवर्नमेंट दोनों तरह के कॉलेज हैं, तो सभी स्टूडेंट्स को इसका बेनिफिट होगा, ठीक है। एंड बट ऑब्वियस चाहे से अभी हमारे पास ये राजस्थान के कॉलेजेस की डिटेल है, राजस्थान में अगर नए कॉलेज ओपन होते हैं बच्चों तो जो यहाँ के स्टूडेंट्स हैं उनको तो स्टेट कोटा में बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा, स्टेट सीट्स बढ़ेंगी ही बढ़ेंगी, बट हर कॉलेज की 15% सीट्स ऑल इंडिया कोटा में जाती हैं, तो ऑल इंडिया से भी यहाँ पर एडमिशन्स बढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें आपको सिंपली बताया है कि NMC न्यू दिल्ली ने medical assessment and rating boards के थ्रू 112 MEDICAL COLLEGES की एक गोपनीय सूची यानी एक लिस्ट जारी की है, एंड इसके अकॉर्डिंग जिन भी कॉलेजेस ने अप्लाई किया था उनके, अ, उनको जिससे वो NMC परमिशन दे उनके खोलने की, उसके लिए NMC ने यस करा है। बट यस उन्हें ये भी कहा है कि अभी आप थोड़ा वेट भी करें, आप ये ना समझना कि भाई मैम ने कह दिया तो मतलब हाँ इस साल ये सीट्स ऐड हो ही गई हैं। यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि जैसे ही, अ, ये जो असेसमेंट बोर्ड है ये इनका पूरा इंस्पेक्शन वगैरह कर लेगा और अगर वहाँ पे सारी जो भी चीज़ें होती है ना, जैसे एक मेडिकल कॉलेज में अच्छी लेबोरेटरीज होनी चाहिए, डाइसेक्शन हॉल्स होने चाहिए, प्रोफेसर्स, प्रिंसिपल्स, जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं अगर वो सारी ये फुलफिल कर देते हैं तो इसी एकेडमिक सेशन 24-25 से these seats will be added, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जस्ट एक कैलकुलेशन भी बताई है कि नॉर्मली आप देखिएगा मेडिकल कॉलेजेस में ना एक बैच में 100 स्टूडेंट्स तो मिनिमम होते ही होते हैं। कुछ कॉलेजेस में जैसे एसएमएस वगैरह में तो सेम बैच में 250 तक स्टूडेंट्स भी हैं पर बैच में, ठीक है। तो अगर हम एवरेज 100 सीट्स के अकॉर्डिंग भी लगाएं और इनके अकॉर्डिंग अगर ये कह रहे हैं कि 112 MEDICAL COLLEGES open होने जा रहे हैं तो 11,200 सीट्स डेफिनेटली ऐड होंगी। अब वो चाहे 24 में ऐड हो जाएं या 25, 26 तक ऐड हो, तो जो भी बच्चे नेक्स्ट 2 ईयर्स NEET की प्रिपरेशन के बारे में सोच रहे हैं, अभी 10th बोर्ड से फ्री हुए हैं, 12th बोर्ड से फ्री हुए हैं, उनके लिए डेफिनेटली सीट्स इंक्रीज होंगी, ठीक है। अभी एट प्रेजेंट अगर हम बात करें तो हमारे इंडिया में 706 MEDICAL COLLEGES हैं बच्चों।
मिलाकर, गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट मिलाकर, और उनमें one lakh nine thousand seats हैं अप्रॉक्सीमेटली। अगर ये सीट्स ऐड हो जाएंगी तो but obvious the seats will be one lakh twenty thousand, ठीक है। तो अगर मैं राजस्थान की बात करूं तो यहाँ पर ये भी बताया है कि कहाँ कहाँ प्राइवेट और कहाँ कहाँ गवर्नमेंट कॉलेज खुलेंगे बच्चों। तो प्राइवेट कॉलेज आपके खुल रहे हैं, दो तो जयपुर में खुल रहे हैं, Dev medical college and Geetanjali medical college के नाम से। जोधपुर में भी दो कॉलेज ओपन होंगे, Vyas medical college, J I E E T medical college and, and Kota में एक कॉलेज खुल रहा है और एक कॉलेज श्री गंगानगर में खुलेगा। ये तो सिक्स हो गए आपके प्राइवेट कॉलेज एंड फाइव कॉलेजेस बच्चों गवर्नमेंट के भी ओपन हो रहे हैं। कौन कौन से सिटी में गवर्नमेंट कॉलेज यानी जीएमसी, तो जीएमसी नागौर, बारां, झुंझुनू, बांसवाड़ा एंड सवाई माधोपुर, ठीक है। तो जो यहाँ इस वाले डिस्ट्रिक्ट के बच्चे अगर ये वीडियो देख रहे होंगे उनकी तो लॉटरी लग गई भाई, आप ही के डिस्ट्रिक्ट में अब एक और नया मेडिकल कॉलेज आ रहा है, अगर पहले से है तो अच्छी बात है, अब एक और आ जाएगा। तो अगेन अगर आप अपने अच्छे तरह एफर्ट्स लगाएं नीट में, है ना, जो आपकी प्रिपरेशन है अभी ये लास्ट का अभी भी ऐसा नहीं है कि आपके पास आ, समय बहुत कम, मतलब मैं ये नहीं कहूँगी आपके पास 45 डेज़ है बच्चों, जो भी आपने पूरे साल तैयारी की है, दो साल में पढ़ा है, अगर आप उसको एक प्रॉपर तरह से रिवाइज करते हैं तो जो भी आपका अभी एट प्रेजेंट मॉक टेस्ट में स्कोर आ रहा है ना, वो डेफिनेटली इंप्रूव होगा। वो तैयारी आपको कैसे करनी है उसके वीडियोज़ रिसेंटली हमने चैनल पर अपलोड किए हैं, एक पूरा 45 डेज़ का स्ट्रैटेजी वीडियो मैंने अपलोड किया है, प्लीज़ ज़रूर से देखना। फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो के अलग अलग वीडियोस हैं कि अगर आप हर सब्जेक्ट में अपना स्कोर बेटर करना चाहते हैं तो उसके लिए हर सब्जेक्ट में आपको किस किस तरह से इंप्रूवमेंट्स करने होंगे, ठीक है। आप उन वीडियोस को ज़रूर से चेकआउट करें, चैनल पर देखें। एंड हम इस चैनल पर सिर्फ वही चीज़ें अपलोड करते हैं जो बच्चों के लिए ज़रूरी हों, जिन वीडियोज़ को देखने से उनके उनका टाइम वेस्ट ना हो। तो आप अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो इसको भी ज़रूर से कर लें, सो that फ्यूचर में आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो और आप अपने नीट की एक फोकस्ड प्रिपरेशन कर सकें हमारे साथ। एंड येस, मैं आपको बता दूं हमारे चैनल पर पूरा कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट भी अपलोडेड है, तो अगर कोई स्टूडेंट neet 2025 की तैयारी करने का सोच रहा है और उसको कोई भी पेड बैच ज्वाइन नहीं करना है तो yes, this channel is for you. And बहुत ही जल्द हम हमारे पेड बैचेस भी लॉन्च करेंगे, अप्रैल स्टार्टिंग में बैचेस हमारे स्टार्ट हो जाएंगे, उसकी इन्फॉर्मेशन भी चैनल पर जल्द ही होगी। Okay, good luck.